सूत गोस्वामी कौन है? सूत गोस्वामी के पिता ना, का नाम था रोमहर्षण, उनके पुत्र हैं। और जब व्यासदेव शुकदेव गोस्वामी को भागवत सिखा रहे थे तो उस समय सूत गोस्वामी भी वहीं पर थे। सूत गोस्वामी की जिज्ञासा, सूत गोस्वामी के श्रवण करने की उत्कंठा को देख करके व्यासदेव ने इनके आशीर्वाद दिया कि बेटा, जो ज्ञान मुझे प्राप्त हुआ है वह भी तुम्हें प्राप्त हो जाए। जिस स्तर का ज्ञान मुझे प्राप्त है और वह स्तर का ज्ञान तुम्हें भी प्राप्त हो जाए। तो जो ज्ञान व्यासदेव ने शुकदेव गोस्वामी को दिया, वही आशीर्वाद किसको दिया? सूत गोस्वामी को दिया। तो इतने बड़े गुरु का आशीर्वाद इनको प्राप्त है, सूत गोस्वामी को। यह पहली बार हुआ। दूसरी बार जब शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को कथा सुना रहे थे हस्तिनापुर में गंगा के तट पर, तो वहाँ सुखदेव सूत गोस्वामी पास में ही बैठे थे। तो शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को देख देख कर कभी कभी इनकी ओर भी देखते थे और कहते भी थे, आगे चलकर यह सूत गोस्वामी नैमिषारण्य में ऋषियों को यह कथा सुनाएगा। तो पूरी कथा के दरमियान उनको भी आशीर्वाद देते जाते थे हमेशा। तो उनके पिता का भी आशीर्वाद है उनके ऊपर और उनके पुत्र का भी आशीर्वाद है, शुकदेव गोस्वामी का भी आशीर्वाद है। किसको? सूत गोस्वामी को। और सूत गोस्वामी को डायरेक्ट बलराम जी ने भी आशीर्वाद दिया था। बलराम जी आदि गुरु हैं। तो सोचिए, जिसके ऊपर भगवान बलराम का आशीर्वाद हो, भगवान व्यासदेव का आशीर्वाद हो, महामुनि शुकदेव गोस्वामी का आशीर्वाद हो, और ऐसा सूत गोस्वामी तीन तीन गुरुओं का कृपा पात्र है, वह नैमिषारण्य में ऋषियों के जो हेड हैं शौनक के प्रश्नों का उत्तर देते हैं। और सूत गोस्वामी शुकदेव गोस्वामी के मूड को समझते थे, क्योंकि जिस भाव से सुखदेव गोस्वामी उत्तर दे रहे थे परीक्षित महाराज के प्रश्नों का, उस भाव से ही यहाँ मुनियों को बता रहे हैं। तो कई बार वक्ता के हाव भाव को देख करके भी बातों में फर्क पड़ जाता है, किस भाव से उत्तर दिया था, किस मनोदशा से उत्तर दिया था। तो सूत गोस्वामी को ठीक से समझ लेने से हमें आगे की विषय वस्तु बिल्कुल क्लियर हो जाएगी।